स्टारी आएक्यों में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो के माथियम से हम इंग्लिश लिटरी वर्क्स के सीरीज को आगे पढ़ाएंगे और हम यहाँ पर जोर्ज इलियत याने की मेरी आन एवन्स के एक इंपोर्टन नॉवल आडम बीट को देखेंगे आडम बीट एक इंपोर्टन नॉवल है चोकि अक्सर आपके एक्सामिनेशन में पूछी भी जाती है यह नॉवल विक्टॉरियन एज की एक इंपोर्टन वर्क में से एक मानी जाती है और यहाँ में याद रखना है कि इस वर्क वस पब्लिश्ट इन 1859 आडम बीट को हमें कह जोज इलियट का यह अक्चुली एक सूडनम था एक फॉल्स नेम था इनका असल नाम था मेरी आन एवन्स तो यहाँ आपको याद रखना है कि विक्टॉरियन ससाइटी में विमिन नॉवलिस्ट हो थे जैसे कि आपके शालट ब्रॉंटे हो गई उन्होंने करर बेल का इसली नहीं लिया जाता था तो इसलिए यह लोग सूडनम का प्रयोग करते थे तो जोज इलियट भी जो है यह सूडनम है मेरी आन एवन्स का यहाँ पर आपको याद रखना है कि यह जो वर्क है यह काफी हद तक आटो बायोग्रिफिकल माना जाता है इवन दो मिल उन्द फ्लॉस इस कंसिडर तो बी जोज इलियट्स मोस्ट ऑॉट बायोग्रिफिकल नौवल लेकिन फिर भी आडम बीट के अंदर भी हम जोज इलियट की परसनल लाइफ के कुछ एलमेंट्स को देखते हैं जैसे कि हम देखते हैं कि इस नौवल के अंदर जो मेथरडिसम का मेथ अधिक्षन है मेथोडिसम क्या था मेथोडिसम एक तरह का आपका रिलिजिस रिफॉर्म मुवमेंट था जोसे हम आगे जाके और अच्छी तरह से देखेंगे तो मेथोडिसम के उपर हम देखते हैं जहां पर वी सी जोज इलियट खुद की आंट से काफी इंस्पायर थी then of course we are seeing some other elements जो की यलियेत के परस्सनल लाइफ से लिए गाए हैं in this particular novel में but particularly the entire methodism का यो treatment है वो जो जो आटियर्योकिस परस्नल लाइफ से inspired था George Rillot लेड लेड वडरी स्कांडलीस लाइफ उन्होँने शादी बीचव करी थी तो अपने से लगभग 20 साल, कम उमर के की व्यकती से सादी के थी, और यहां पर हमें यात कना है कि उस टाइम के लिए, काफी साथा, it was considered to be very scandalous for those times, तो ये आपको यहां पर धीन रखना है, that she actually led a very scandalous life, so she married also a banker named John Walter Cross, and John Walter Cross, he was 21 years younger than George Elliot, Elliot of course died the same year, अन्य वर्क भी लिखे हैं जोर्ज इलिएट के नाम से जैसे की दो मिल अन्द फ्लॉस हो गया इनकी पॉब्लिकेशन डेट्स आपने याद रखनी है कुछ आपको सेट आम इन ओर्डर के एक क्वेस्टन पूठा जा सकता है तो आपको यह पता होना चाहिए तो आपको यह पत कहानी को देखते है अडम बीड गहानी है जहांपर हमारा जो एक नॉम्मस करेकटर है एक नॉमस तत मेंस के दिन की नेम अफ थे सेंचिरल शेहरा इन नीम आफ दो बूग को आपको यह है यह सेट है in 18th century action जो है वो टेक प्लेस करता है the close of 18th century so close of 18th century that means almost आपका 1799 close हो रहा है और 1800 के beginning में action टेक प्लेस करता है Hetty Sorel एक बहुत ही important character है इस novel के अंदर आप देखेंगे किस प्रकार से Adam Beed actually बहुत ही जादा अकरशित हो जाते है Hetty Sorel के साथ लेकिन अंत में उनकी शादी उनका विवा हो जाता है दाइना मोरेस के साथ और दाइना मोरेस के उपर आप से direct question पूछा जाता है आपके exam में that which of the following characters was inspired by Methodism तो आपको यहां पर पता होना चाहिए कि दाइना मोरेस is that character तो यह कहानी है किस से हमारे eponormous character Adam Bede he is attracted by Hetty Sorel but ultimately gets married to Dinah Hetty Sorel एक pretty vain और self-centered महिला दिखाई गई है she is the niece of the genial farmer Martin Poiser so this is Martin Poiser की niece है Hetty Sorel Adam Bede के दोरा बहुत Adam Bede बहुत ही जादा पसंद करते हैं Hetty Sorel को so Hetty Sorel is actually the center of love for Adam Bede Adam Bede जो हमारे titular character है यह village carpenter है और Hetty Sorel जो है she is actually very attracted towards Arthur Donnythorn Donnythorn, Arthur Donnythorn जो है उनसे Hetty Sorel काफी जादा आकर्षित हो जाती है और यहां आपको याद रखना है कि Arthur Donnythorn actually बहुत ही thoughtless young squire है he is a thoughtless young squire and he is actually seducing Hetty Sorel also despite the fact कि Adam बहुत कोशिश करते हैं कि वो Hetty को सही मार्क पे ले आएं और वो बता पाएं कि Donnythorn is not having any genuine feelings for Hetty but he is just trying to merely seduce her लेकिन फिर भी क्या होता है Hetty Sorel is actually completely वो बिलकुल आकर्षित हो जाती है और एक तरह से fall pray कर जाती है Arthur Donnythorn के एक तरह के जगोसे में आ जाती है so Adam Beed बहुत यहां पर कोशिश करते हैं कि वो Hetty Sorel को इतम से बचा पाएं अब एवेंचली देखा जाता है कि Arthur Donnythorn जो है वो break off कर देते हैं relation with Hetty Sorel और Hetty अब बिलकुली उनका दिल तूट जाता है अब यह जो Hetty है जिनका दिल तूट किया है she agrees to marry Adam Beed लेकिन यहां पर Hetty को पता चलता है कि उनके कोख में एक बच्चा जनम देने वाला है so before the marriage only Hetty Sorel discovers that she is pregnant and therefore वो भाग जाती है ताकि वो Arthur Donnythorn को ढूंड सके और वो Arthur Donnythorn को ढूंड नहीं पाती है तो यहां आपको याद रखना है कि Hetty Sorel को पकड़ लिया जाता है और उनको चार्च लगाया जाता है infanticide का क्योंकि वो एक बच्चे को मारने की कोशिश करती है end moment पर उनका जो पूरा का पूरा she is sentenced के उनको भासी चड़ा दी जाएगी लेकिन she is actually saved from the gallows क्योंकि Arthur Donnythorn आ जाते हैं और Hetty Sorel के punishment थोड़ी कम हो जाती है तो अब उनको फासी नहीं दी जाती है पर उनकी जो punishment है वो थोड़ी कम हो जाती है अब prison के अंदर Hetty Sorel अपनी cousin Dina Morris के द्वारा comfort की जाती है so Dina Morris यहाँ पर आके Hetty Sorel की बहुत जादा मदद करती है तो यहाँ पर हमें याद रखना है कि Dina Morris who is actually representing एक तरह का kind virtue यह वैसे methodism को follow करती है तो यह एक तरह का contrast है Hetty Sorel से तो यहाँ आपको याद रखना है कि Victorian novelists are always juxtaposing two things together तो यहाँ पर हमें juxtapose होता है Hetty Sorel और डाइना मोरेस तो डाइना मोरेस is actually a foil foil का क्या उर्थ होता है ऐसा character जो कि आप से एकदम अलग है और तभी आप से अलग होने की वज़ज से ही आप उस character की features को समझ पाते हैं तो हमें आपर Hetty Sorel के character is actually a foil to डाइना मोरेस क्योंकि हमें दोनों के characters के बारे में पता चलता है कि how they are contrasting each other डाइना मोरेस एक Methodist preacher है यह question आपका directly exam में पूछा जाता है whose strong and serious calm nature is contrasted with Hetty's nature throughout the novel तो डाइना मोरेस जो है इनका nature Hetty Sorel के nature से throughout the novel compare किया जाता है last chapters में हम देखते हैं कि Adam को पता चल जाता है कि डाइना मोरेस उनसे प्यार करते थे even though Adam का जो भाई है Seth वो बहुत ही सालों से डाइना को प्यार करता है लेकिन फिर भी हम क्या देखते हैं कि Seth जो है he forgives his let his love forgo वो forgo कर देते हैं अपने लव को Adam के लिए exactly as it is without interfering into any of the things literature में हम यहाँ पर देखते हैं कि Henry James हो गए यह भी एक realist writers है इन्होंने भी कहा था कि Elliot is actually one of the profound influences on his writings तो यह question भी आप से पूचा जा सकता है कि Henry James किस से influence थे Henry James George Elliot से influence थे Virginia Woolf भी का हमारे काफी जो modern writers हैं वो George Elliot को बहुत पसंद करते थे Virginia Woolf भी George Elliot से काफी जादा influence थी rather middle march को Virginia Woolf कहती है it is the only novel to be read by adults because it's having substance and content तो यह आपको याद रखना है तो यह रियलिसम का example है Methodism जो religious reformation का movement था देखे Methodism एक बहुत ही एहम भूमिका ने भाता है Adam Bede में यह एक protestant movement था जो कि England में start हुआ था 1729 में यह आप याद रख सकते हैं John Wesley और उनके भाई Charles Wesley तो यह 1729 John Wesley और उनके भाई Charles Wesley यह दोनों पॉइंट्स आपने note down करके याद रखने हैं यह Methodism से related हैं यह religion reject करता है जो कि आपका puritanism प्रपोस कर रहा था जैसे predestination हो गया कि जाए हम जितनी भी कोशश कर ले everything is fated the idea that only those whom God has chosen to be saved will be saved तो इस तरह का जो यह है यह Methodism बिलकुल reject कर देता है Methodism rejects predestination का concept Wesley जो है डाइना मोरेस की तरह यह प्रीच करते थे और यहां पर आपको याद रखना है कि Methodism was widely popular working classes में यह कि working classes को एक तरह का encouragement मिलता था कि उनकी destinies decided नहीं है वो बदल सकते हैं अपनी destiny को तो यहां आपको याद रखना है लेकिन जो अपर classes थे वो Methodism को काफी simplistic मानते हैं तो novel में भी यही देखा जाता है कि जो आपके sophisticated socialite characters हैं वो Methodism के उपर Methodist के उपर हसते हैं जबकि हम क्या देखते हैं कि जो villagers हैं वो बहुत ही जादा attracted होते हैं towards the gentle love of dynum or race तो यह point आपको याद रखना है realism और Methodism तो बहुत ही एहम important influences हैं इस particular novel के Wesley ने encourage भी किया था to work among the poor जो कि डाइना करती भी है ending में हम देखते हैं कि Adam और डाइना they get married Hattie Sorelle की भी मृत्यू हो जाती है and यहाँ पर they two have two children Seth भी इनी के साथ ही रहता है Seth जो कि Adam का भाई है जो डाइना को पसंद करता था और यह Seth विवा नहीं करते हैं Captain Donathan जो है ultimately returns to Hayslop and he and Adam meet one last time at the conclusion of the novel they are able to stay friends despite all that has come between them यह फिर भी एकदम हम लेखते हैं कि Captain Donathan और Adam अभी भी दोस रहते हैं तो यह कहानी की ending है जिसे हमें ध्यान में रखना है अगर आपको Adam Beed जिसे हम लोगों ने आज देखा इसमें कोई भी डाउट है तो आप comment section में लिख सकते हैं या कोई ऐसा novel या literary work जिसे आप चाहते हैं कि हम cover करें उसे भी आप comment section में लिख सकते हैं या आप उसे instagram पे नीचा रहीजा के नाम से जुड़कर अपने doubts को sort करवा सकते हैं